नमस्कार, Hindi Sahitya warta में आप हैं इस वक्त सुभाष ठाकुर के साथ। दोस्तों जेआरएफ हिंदी 2021 की तैयारियों के अंतर्गत हम इकाई चार कर रहे थे और इसमें वैचारिक पृष्ठभूमि में देखिए हमने इसका जो एक तरीके से जो फर्स्ट पार्ट है, या हम इसको दो भागों में विभाजित करके देखते हैं तो एक तो वही है जो हमने पहले जो हमने पढ़ा था और दूसरा पार्ट वो है उसका जो हमारा जब से नया सिलेबस आया है उसमें जो आपके जितने भी दर्शन जोड़े गए हैं, जितने भी वाद जोड़े गए हैं, दूसरे वाला वो है। तो अभी तक हमने इसका जो फर्स्ट पार्ट है लगभग वो कंप्लीट कर लिया है, जिसमें हमने हिंदी से रिलेटेड जो चीज़ें थी वो हमने लगभग सारी कंप्लीट कर ली थी, जो आपका वैचारिक पृष्ठभूमि का यूनिट है उससे, उसके रिगार्डिंग, जिस पर हम देखते हैं कि आपका हिंदी नवजागरण और भारतेंदु, हिंदी नवजागरण और आपका महावीर प्रसाद द्विवेदी तक हमने कर दिया है। ठीक है, अब जो यहाँ के बाद वाला जो पोर्शन आता है देखिए वैचारिक पृष्ठभूमि में, वो पूरा का पूरा क्या है, थोड़ा सा हटके है। यहाँ पर आपके पास जितने भी जो दर्शन है देखिए उन सब के बारे में आपको पढ़ना पड़ेगा और ये चीज़ें बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण अब इसलिए भी बन जाती हैं क्योंकि यूजीसी नेट की परीक्षा में आपने देखा होगा कि यहाँ से तीन चार प्रश्न हर बार पूछे जाते हैं परीक्षा में। ठीक है, तो एक दो सालों से या एक दो इससे पूर्व के जो पेपर हो चुके हैं उनमें आप देखते हैं कि गांधी दर्शन से भी, आपका अंबेडकर दर्शन से भी, आपका दलित विमर्श से भी, स्त्री विमर्श से भी प्रश्न पूछे जाने लगे हैं और साथ ही साथ आपका जो आदिवासी विमर्श है वहाँ से भी प्रश्न बनने की संभावना रहती है। तो दोस्तों एक चीज़ और है कि देखिए जब से इस तरीके का ये कोविड नाइन्टीन का दौर चला है तो यहाँ पर हम देखते हैं कि हिंदी की जो परीक्षा है वो दो शिफ्टों में हो रही है, तो ज़्यादा प्रश्न बनने की संभावना रहती है। तो हो सकता है इन वाले, इस वाले जो पोर्शन को ज़्यादा टच किया जाए क्योंकि प्रश्न आने की संभावना यहाँ से अब लगातार बढ़ती ही जा रही है। और इसी चीज़ को आगे बढ़ाते हुए देखिए हमने जो इकाई चार की जो वैचारिक पृष्ठभूमि है उसमें सबसे पहले जो गांधीवादी दर्शन है उसको लेकर हम आज आपके बीच में उपस्थित हुए हैं और इसमें मेन मेन चीज़ें हम आज discuss करेंगे और इसके रिगार्डिंग जो महत्वपूर्ण चीज़ें आज से हम आज से हमसे छूट जाएंगी तो उनको हम आगे वाले लेक्चर में दोबारा करने की कोशिश करेंगे। तो चलिए दोस्तों बिना देर किए शुरुआत करते हैं आज के लेक्चर की और सबसे पहले हम जान लेते हैं गांधीवादी दर्शन के बारे में। तो यहाँ पर देखिए सबसे पहले अगर हम बात करें देखिए महात्मा गांधी के बारे में, तो आप सब लोग जानते हैं कि महात्मा गांधी जी का जन्म कब हुआ था, दो अक्टूबर अठारह सौ उनहत्तर के आसपास हुआ था। एक चीज़ आपने ये देखनी है अभी गांधीवादी दर्शन के अंतर्गत कौन-कौन से लोग आते हैं। दूसरी चीज़ ये है कि आपका गांधीवादी में गांधी प्रमुख थे, अंबेडकर में अंबेडकर प्रमुख थे। तो इनका एक तो कालक्रम अनुसार इनका पता होना चाहिए आपको, क्योंकि इस तरीके के प्रश्न भी आप देखते हैं। आपने बहुत बार देखा होगा कि जो आपके मार्क्सवादी चिंतक हैं या मार्क्सवादी जो राइटर्स हैं उनको भी आपको क्या माना जाता है कि उनको आपको क्रमानुसार लिखने को कहा जाता है। जैसे माओ त्से तुंग हो गया, लेनिन हो गया, है ना, आपके मार्क्स हो गया, एंगेल्स हो गया, इनको भी कई बार आपको सीक्वेंस में रखने को कहा जा, जाता है। तो जितने भी आपके दर्शन हैं उसमें जो प्रमुख व्यक्ति आते हैं उन व्यक्तियों को आपको क्रमानुसार रखना आना चाहिए, उनकी जन्मतिथियाँ आप याद कर लें, ये बेसिक है इसका, क्योंकि इस तरीके के ही प्रश्न अभी बेसिक बेसिक प्रश्न ही पूछे जा रहे हैं, क्योंकि अभी ज़्यादा पुराना ये सिलेबस नहीं हुआ है। तो इसलिए आपके पास जो जो भी चीज़ें हैं इंपॉर्टेंट, उनको आपने याद रख लेना है। तो यहाँ पर गांधीवादी दर्शन की हम बात कर रहे हैं तो मेनली महात्मा गांधी सब जानते हैं कि इनका जन्म कब हुआ था, दो अक्टूबर अठारह सौ उनहत्तर को कहाँ पर हुआ था, गुजरात के पोरबंदर में हुआ था। ठीक है, अब बात ये आती है कि कैसे जो ये गांधीवादी दर्शन बना। ठीक है, तो यहाँ पर देखिए क्या है कि क्या है जो आपका भारत एवं जो भारतीय स्वतंत्रता आंदोलन में सबसे ज़्यादा जो महत्वपूर्ण योगदान माना जाता है वो किसका, चाहे आपका राजनीतिक हो या फिर इसको आध्यात्मिक कहें, तो वो एक तरीके से राजनीतिक और आध्यात्मिक नेता माने जाते थे आपके महात्मा गांधी जी। ठीक है, तो देखिए यहाँ पर लिखा क्या गया है आपका, अब हम गांधीवादी जो दर्शन है उसकी ओर ही ज़्यादा देखेंगे क्योंकि महात्मा गांधी अपने आप में अगर हम उनके बारे में ही discuss करेंगे तो पूरा का पूरा लेक्चर हमारा महात्मा गांधी के ऊपर ही जा सकता है। तो एक चीज़ तो मैंने आपको बता दी कि इनका जन्म आपने याद रख लेना है, ठीक है। और दूसरी चीज़ यहाँ से जो इम्पोर्टेंट चीज़ है जो मैंने आपका कहा कि एक तो ये आपके स्वतंत्रता आंदोलन के प्रमुख राजनीतिक और आध्यात्मिक नेता माने जाते हैं, ठीक है। अगर हम बात करें देखिए गांधीवादी दर्शन की, तो गांधीवादी भारतीय गांधीवाद क्या है, भारतीय राजनीतिक व्यवस्था पर असर डालने वाली सबसे महत्वपूर्ण विचारधारा मानी जाती है। तो देखिए आप सब लोग जानते हैं कि जो महात्मा गांधी का दर्शन है या जिसको जो उनके विचार थे, उन्होंने बहुत ज़्यादा प्रभाव डाला है आपकी भारतीय राजनीति पर, और जो अंग्रेज़ थे वो भी उनसे कहीं ना कहीं एक तरीके से कतराते थे, उनकी जो उनके जो विचार थे उनसे। ठीक है, तो देखिए गांधीवाद में महात्मा गांधी, विनोबा भावे तथा जयप्रकाश नारायण के विचारों को शामिल किया गया है। तो ये चीज़ बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण है कि आपका जो गांधीवाद है उसमें कौन-कौन से लोग आते हैं। ठीक है, तो जो जो महत्वपूर्ण नाम है देखिए वो मैंने आपके बीच में रख दिए हैं, जिसमें महात्मा गांधी हो गया, विनोबा भावे। तो देखिए विनोबा भावे, भावे को क्या कहा जाता था, ये जो आपके हैं, जो आपके सर्वोदयी माने जाते हैं ये, ठीक है, मतलब सबका उत्थान जो इनका एक सिद्धांत है गांधीवाद का, तो सबसे ज़्यादा किसको माना जाता है सर्वोदयी, तो वो है आपके विनोबा भावे। तो ये चीज़ भी आपको थोड़ी बहुत पता होना बहुत ज़रूरी है कि गांधीवाद से रिलेटेड कौन-कौन से लोग महत्वपूर्ण हैं। अगर हम बात करें देखिए विदेशों में, तो विदेशों में जो मार्टिन लूथर किंग जूनियर थे वो क्या माने जाते हैं, गांधीवादी दर्शन या इनके विचारों में ये शामिल होते हैं। ठीक है, और सर्वाधिक जो हमने पहले भी बात की, जो प्रख्यात सर्वोदयी कौन थे, वो थे आपके विनोबा भावे। क्लियर है यहाँ तक इतना कि गांधीवाद क्या है आपका, ठीक है, जो गांधी के विचार थे, है ना, वही आपका गांधीवाद है। ठीक है, नेक्स्ट देखिए कि विद्वानों के अनुसार गांधीवाद का अर्थ व्यक्ति तथा समाज के हित से है। तो देखिए विद्वान क्या मानते हैं कि जो गांधीवाद का अर्थ क्या है, वो आपका आ, आ, किसको कहा गया है? व्यक्ति तथा समाज के हित से कहा गया है। तो महात्मा गांधी आप देखते हैं कि वो व्यक्ति और समाज के हित की ही बात करते थे, हमेशा सत्य अहिंसा की बात करते थे, सदमान की, सदमार्ग की बात बात कहते थे, सद्भावना की बात कहते थे। तो ये सब चीज़ें क्या है, आपके सामाजिक हित की बातें ही वो करते थे। यह विचारधारा गांधी द्वारा अपनाई और विकसित की गई उन धार्मिक सामाजिक विचारों का समूह है। तो देखिए कौन ये बोल रहे हैं कि जो गांधीवादी विचारधारा थी ये गांधी के द्वारा अपनाई गई और विकसित की गई उन धार्मिक और सामाजिक विचारों का समूह है जो उन्होंने पहली बार वर्ष अठारह सौ तिरानवे से 1914 तक दक्षिण अफ्रीका में तथा उसके बाद फिर भारत में अपनाई थी। तो अगर इस तरीके से प्रश्न पूछा जाए कि ये जो विचारधारा इन्होंने सबसे पहले कहाँ पर इसको अपनाया था, अब दक्षिण अफ्रीका में अठारह सौ तिरानवे से 1914 में और 1914 से अंत तक या लास्ट तक उन्होंने कहाँ पर इसको फिर अपनाया, भारत में अपनाया था। ठीक है, तो ये महत्वपूर्ण चीज़ है। आगे है देखिए, गांधी जी अपने विचारों को किसी विचार के अंतर्गत बांध कर रखना पसंद नहीं करते थे। तो ये चीज़ भी थोड़ी सी महत्वपूर्ण हो जाती है कि क्योंकि जो गांधी जी के विचार थे देखिए वो किसी एक पर्टिकुलर चीज़ पर फोकस नहीं थे। आप देखते हैं कि वो बहुत सारी चीज़ों से बहुत ज़्यादा वो प्रभावित रहे हैं, चाहे आपका रस्किन हो, टॉलस्टॉय हो, तो उन लोगों से वो काफ़ी प्रभावित दिखते हैं, चाहे आपका थोरो हो, है ना। तो इसलिए ये यहाँ पर कहा गया है कि जो गांधी जी अपने विचारों से, विचारों को क्या है, किसी विचार के अंतर्गत वो बांध कर रखना पसंद नहीं करते थे। ठीक है, और कहा यह जाता है कि उन्हें गांधीवादी नाम भी खटकता था और वे बार-बार कहते थे कि मुझे न कोई वाद चलाना है और ना कोई संप्रदाय। लेकिन एक चीज़ तो साफ है कि जो उन्होंने कहा था कि मैं ना किसी संप्रदाय और किसी वाद को चलाना चाहता हूँ, वो सिर्फ और सिर्फ किसकी बात करते थे, कहते थे कि मैं सत्य को जानता हूँ और सत्य की ही बात करता हूँ। ठीक है, तो ये मानते थे गांधी जी। लेकिन इसके पश्चात देखिए 1931 का जो इरविन समझौता हुआ था उसके बाद ऐसा कहा जाता है कि उन्होंने स्वयं ही ये चीज़ कही थी कि गांधी मर सकता है पर गांधीवाद जीवित रहेगा, कि उनके जो विचार हैं, उनके जो आदर्श हैं वो जीवित रहेगा। और इस प्रकार ये कहा जाता है कि गांधी जी ने स्वयं अपने विचारों को गांधीवादी विचार भले ही अनजाने में ही कहा हो, लेकिन वो इसको गांधीवाद मान बैठे थे। ठीक है, तो इसलिए उन्होंने कहा कि इनके जो विचार थे वो किसी के अंतर्गत बंद कर नहीं रहे हैं। आगे देखिए कि हिंद स्वराज, इसमें इन्होंने क्या किया, अपने विचारों को व्यवस्थित प्रस्तुतिकरण किया है, किसमें, हिंद स्वराज में। तो ये चीज़ भी बहुत ही महत्वपूर्ण है। देखिए इस नाम को आप याद कर लीजिए कि हिंद स्वराज, ठीक है, कि इनका जो हिंद स्वराज है देखिए इसमें इन्होंने अपने विचारों को व्यवस्थित प्रस्तुतिकरण किया है। बाकी स्थानों पर उनका लेखन कुछ क्या है, बिखरा हुआ प्रतीत होता है। तो ये चीज़ भी आपको थोड़ी बहुत पता होनी चाहिए। चलिए अब हम चलते हैं आगे और इसके पश्चात हम देख लेते हैं गांधी दर्शन के बारे में और कुछ महत्वपूर्ण चीज़ें। देखिए गांधी को प्रभावित करने वाले विचार, तो जैसे कि मैंने पहले ही आपको कहा कि जो महात्मा गांधी जी थे वो किसी एक पर्टिकुलर विचार के साथ नहीं, बल्कि उनका जो जो भी चीज़ें जहाँ से उनको अच्छी लगी वो उन्होंने उठाने की कोशिश की है और जिन जिन चीज़ों से वो प्रभावित हुए उनको उन्होंने रखा है। तो यहाँ यहाँ पर देखिए क्या लिखा गया है कि गांधीवाद आदर्शवाद पर नहीं बल्कि व्यवहारिक आदर्शवाद पर जोर देता है। तो ये चीज़ बहुत ही महत्वपूर्ण है कि जो प्रैक्टिकल आइडियलिस्ट कहा, कहा जाता है किसको, गांधी जी, मतलब आपके व्यवहारिक आदर्शवादी कहे जा सकते हैं। लेकिन अगर हम बात करें देखिए गांधीवाद की, तो ये आदर्शवाद पर नहीं बल्कि जो व्यवहारिक आदर्शवाद पर ये जोर देता है। ठीक है, आपका गांधीवाद है ना। तो ये तो अगर हम गांधी जी की बात करें तो वो भी आपके क्या है, व्यवहारिक आदर्शवादी कहे जा सकते हैं, है ना। तो हो सकता है आपको इस तरीके से प्रश्न पूछा जाए। तो अब आपका जो ये वाला यूनिट है देखिए, यहाँ से आपको इस तरीके की ही पढ़ाई करनी है, क्योंकि यहाँ से आपको कोई सन वाले जो प्रश्न आने थे वो मैंने बता दिया कि हो सकता है इस तरीके से बन जाएं, या हो सकता है कि कौन सा वाद पहले चला बाद में चला, वो भी आपको अगर जन्म उनके पता है तो आपको पता लग जाएगा। ठीक है, तो यहाँ से आपको पूरा इसको एक तरीके से जिसको कहते हैं कि आपको पूरा ही इसको विश्लेषणात्मक तरीके से पढ़ना पड़ेगा, क्योंकि कई बार आपने देखा होगा कि आपके जो गांधी दर्शन, लोहिया दर्शन, मार्क्सवाद, अंबेडकरवाद, इनमें समानताएं या किस चीज़ को लेकर इनमें एक तरीके से उतार चढ़ाव, मतलब इस तरीके से कन्फ्लिक्ट थे, ये चीज़ें भी पूछी जा सकती है। तो आपको कंप्लीट स्टडी करने की ज़रूरत इस वाले यूनिट में है। क्लियर है। आगे देखिए कि गांधी जी के विचारों पर ईसा मसीह, जैन दर्शन, जॉन रस्किन इत्यादि का प्रभाव पर्याप्त मात्रा में दिखता है और इसे उन्होंने खुलकर स्वीकार भी किया है। तो वो खुद ये बात स्वीकार करते हैं कि उनके जो विचार हैं उन पर किसका असर पड़ा है, ईसा मसीह का पड़ा है, जैन दर्शन का पड़ा है, रस्किन का है और टॉल्स्टॉय का है, सबका इसमें प्रभाव देखने को मिलता है। आगे हम देखेंगे कि किन किन चीज़ों से वो ज़्यादा प्रभावित थे। तो यहाँ पर देखिए गांधी जी जिन विचारधाराओं और व्यक्तियों से प्रभावित थे उनमें से गीता और रामायण सबसे उल्लेखनीय है। तो हो सकता है आपको ऐसा पूछा जाए कि किससे प्रभावित थे किससे नहीं थे। जो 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 महत्वपूर्ण थे या जो जो प्रमुख थे वो मैंने यहाँ पर रख दिए हैं कि इनसे ये प्रभावित थे। तो पहला जो महत्वपूर्ण नाम है देखिए गीता और रामायण है। उसके बाद वे बौद्ध धर्म के शांति एवं अहिंसा के विचार से काफ़ी प्रभावित थे। आ, कौन? गांधी जी। ठीक है, बौद्ध धर्म, बौद्ध धर्म से भी प्रभावित रहे और बौद्ध धर्म से कौन सी चीज़ें थी? शांति एवं अहिंसा। और इस्लाम धर्म की बंधुता की संकल्पना से भी प्रभावित थे। तो इस्लाम धर्म से उन्होंने कौन सी चीज़ लिया देखिए, संकल्पना। ये चीज़ भी इंपॉर्टेंट है कि इस्लाम से कौन सी महत्वपूर्ण चीज़ थी, संकल्पना थी। और धर्म जो बौद्ध धर्म था वहाँ से उन्होंने क्या लिया, शांति और अहिंसा। फिर जो लियो टॉल्स्टॉय है देखिए, उनके जो the the kingdom of God is within you, ये 1994 का इनका जो महत्वपूर्ण कथन है लियो टॉल्स्टॉय का। और लियो टॉल्स्टॉय का जो उपन्यास है देखिए वॉर एंड पीस, जो उन्होंने 1869 में लिखा था, उससे गांधी जी बहुत ज़्यादा प्रभावित थे। और उसकी ये पंक्ति देखिए, the kingdom of God is in within you 1994।
ठीक है, एक ये कथन है और दूसरा लियो टॉल्स्टॉय का जो उपन्यास है वॉर एंड पीस, है ना, उससे ये बहुत ज़्यादा प्रभावित रहे हैं। नेक्स्ट देखिए, और जो हेन, हेनरी डेविड थोरो के जो the essay on civil disobedience से वे काफ़ी ज़्यादा प्रभावित माने जाते हैं, जो आपका महात्मा गांधी जी थे। ठीक है, दो चीज़ें हैं इसमें, एक तो लियो टॉल्स्टॉय का जो आपका उपन्यास है वॉर एंड पीस, है ना, दूसरा जो उनका एक कथन है the kingdom of God is within you. ठीक है, इन चीज़ों से ही वे प्रभावित थे और हेनरी थोरो से भी ये प्रभावित माने जाते हैं। ठीक है, नेक्स्ट देखिए कि गांधी जी ने यह शिक्षा जॉन रस्किन के अन टू दिस लास्ट से ली कि प्रत्येक व्यक्ति को श्रम करना चाहिए। जितना महत्व एक वकील के श्रम का है उतना ही महत्व नाई के श्रम का भी है। तो देखिए, हो सकता है ये चीज़ पूछी जाए कि आपको ये पंक्ति दे दी जाए कि प्रत्येक व्यक्ति को श्रम करना चाहिए, जितना महत्व वकील का है, वकील के श्रम का है, उतना ही नाई का भी है। इस तरीके का आपको कथन दिया गया है और ये कहा जाए कि ये गांधी जी ने कहाँ से इस शिक्षा को ग्रहण किया है, तो ये जॉन रस्किन का जो अन टू दिस लास्ट है वहाँ से इन्होंने इसको लिया है, जॉन रस्किन की रचना 1860। ठीक है, अन टू दिस लास्ट 1860 में इसको लिखा गया था। ठीक है, तो ये महत्वपूर्ण जो चीज़ें हैं, है ना, जहाँ से महत्वपूर्ण जो लोग रहे हैं या महत्वपूर्ण जो रचनाएँ रही हैं या जो विचार रहे हैं जिनसे गांधी बहुत ज़्यादा प्रभावित हुए और इन्हीं विचारों को उन्होंने आत्मसात किया और यही विचार जब एक पद्धति के रूप में चले तो वही आपका क्या कहलाया, गांधीवाद कहलाया। आई होप आप सब लोगों को समझ आ गया होगा कि गांधीवाद क्या है और गांधी जी किन चीज़ों से प्रभावित रहे हैं। ये चीज़ें बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण थी, वो मैंने आपके बीच में रख दी हैं। दोस्तों, अगर आपको लगता है कि कुछ एक चीज़ें मुझसे गलत हो रही हैं तो आप बेझिझक कमेंट सेक्शन में जाकर हमारे साथ साझा कर सकते हैं और इसके साथ ही साथ आप हमारे टेलीग्राम ग्रुप के साथ भी जुड़ सकते हैं। आपको अगर इस पीडीएफ, इस पीपीटी का पीडीएफ चाहिए होगा तो वो भी हम अपने टेलीग्राम ग्रुप में आपके साथ उसको शेयर कर लेंगे जब हमारा ये वाला पोर्शन खत्म हो जाएगा। तो चलिए दोस्तों, अब हम देख लेते हैं इसके पश्चात आगे देखिए आपका जो गांधीवादी दर्शन और उसके मूल्य हैं। तो देखिए ये भी बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण है कि आपके जो सिद्धांत हैं गांधीवाद के वो कौन-कौन से हैं। तो यहाँ पर देखिए, सबसे पहले जैसे ही हम गांधी का नाम लेते हैं तो एक महत्वपूर्ण चीज़ जो आती है वो एक ही है आपका सत्य और अहिंसा, है ना। तो गांधीवादी दर्शन और उसके मूल्य में जो गांधीवादी विचारधारा के आधारभूत सिद्धांत माने जाते हैं, दो सिद्धांत, सत्य और अहिंसा। ठीक है, देखिए गांधी जी का मानना था कि जहां सत्य है वहीं ईश्वर है तथा नैतिकता, नैतिक कानून और कोड जो है वो इसका आधार है। वे कहते हैं सत्य और अहिंसा सदैव अजेय रहें। तो ये बात किसने कही है? ये महात्मा गांधी ने कही है कि संसार का जो निर्माण है शुभ और अशुभ जड़ चेतन को लेकर हुआ है। इस निर्माण का उद्देश्य यह है कि सत्य और अहिंसा सदैव अजय रहें। यह इसका, इनका पूरा कथन है। ठीक है, तो हो सकता है इस तरीके से प्रश्न पूछा जाए कि यह कथन किसका है, तो ये भी किसका है, आपका गांधी जी का ही है। तो मेन चीज़ का है गांधीवाद में कि गांधी जी को ही फोकस किया गया है, लेकिन इसके अलावा जो आप देखते हैं जयप्रकाश नारायण, विनोबा भावे इत्यादि जो लोग थे वो भी इससे प्रभावित थे आपके गांधीवाद में, उनके विचार भी इसमें कहीं ना कहीं शामिल हैं। नेक्स्ट देखिए अहिंसा। तो अहिंसा का अर्थ होता है प्रेम और उदारता की पराकाष्ठा। ठीक है, तो ये चीज़ भी किसमें है, गांधीवाद में देखने को मिलती है। और गांधी जी के अनुसार अहिंसक व्यक्ति किसी दूसरे को कभी भी मानसिक व शारीरिक पीड़ा नहीं पहुंचा सकता। ठीक है, कि जो अहिंसक होता है, है ना, वो कभी भी किसी दूसरे व्यक्ति को किसी भी तरीके का कष्ट नहीं पहुंचाता है। ये मानना किसका था, महात्मा गांधी, और गांधीवाद में ये चीज़ प्रमुखता से मानी जाती है। नेक्स्ट आता है इसमें जो महत्वपूर्ण चीज़ है सत्याग्रह। तो इसका अर्थ है सभी प्रकार के अन्याय, उत्पीड़न और शोषण के खिलाफ शुद्धतम आत्मबल का प्रयोग करना। तो ये सारी चीज़ें बहुत कॉमन सी चीज़ें हैं जो आप समझते हैं, और यह व्यक्तिगत पीड़ा सहन कर अधिकारों को सुरक्षित करने और दूसरों को चोट न पहुंचाने की एक विधि है। सत्याग्रह की उत्पत्ति उपनिषद, बुद्ध महावीर की शिक्षा, टॉल्स्टॉय और रस्किन सहित कई अन्य महान दर्शनों में मिल सकती है। ठीक है, तो जो जो चीज़ें इन्होंने पढ़ी थी वहाँ से हमें इस चीज़ के बारे में जानकारी मिल सकती है। तो ये था आपका सत्य, अहिंसा और सत्याग्रह। तो ये मेन चीज़ें मानी जाती हैं आपके गांधीवादी दर्शन में। लेकिन इसके अलावा और भी कुछ एक महत्वपूर्ण चीज़ें हैं जो गांधीवादी दर्शन में हमें देखने को मिलती हैं। देखिए वो कौन-कौन सी चीज़ें हैं, तो इसमें सबसे पहले है देखिए सर्वोदय। ठीक है, तो सर्वोदय से आप क्या समझते हैं? देखिए सर्वोदय का मतलब है सबका उत्थान या सभी की प्रगति। ठीक है, तो देखिए गांधी जी के अनुसार क्या बोलते हैं कि सर्वोदय उस विचारधारा की ओर संकेत करता है, है ना, जो आपका क्या है, सत्य और अहिंसा पर आधारित हो। तो ये चीज़ हम पहले भी पढ़ चुके हैं, है ना। समाज में किसी का किसी के प्रति बैर ना हो, यह वर्ग सहयोग पर आधारित है। ठीक है, तो ये चीज़ कौन है, गांधीवाद में मानी जाती है। और सर्वोदय का अर्थ क्या माना, सबका उत्थान और सबकी प्रगति। अब ये जो सर्वोदय शब्द है, देखिए यह शब्द पहली बार गांधी जी ने कहाँ पर, राजनीतिक अर्थव्यवस्था पर, जो जॉन रस्किन की पुस्तक है अनटू दिस लास्ट, वहां पर इसको इन्होंने पढ़ा था। ठीक है, तो ये आपका सर्वोदय।
क्लियर है कि सर्वोदय से हम क्या समझते हैं, या गांधीवाद का जो सामाजिक पक्ष है उसको ये कहा जाता है आपका सर्वोदय, सबके उत्थान की बात ये करते हैं। नेक्स्ट आता है देखिए इसमें अगला जो इनका मूल्य या अगला जो सिद्धांत है गांधीवादी दर्शन का, वह देखिए, हालाँकि स्वराज्य शब्द का अर्थ स्वशासन है, लेकिन गांधी जी ने इसे एक ऐसी अभिन्न क्रांति की संज्ञा दी जो कि जीवन के सभी क्षेत्रों में क्षेत्रों को समाहित करती है। कौन सा आपका स्वराज। तो देखिए स्वराज में एक चीज़ आपका आ जाएगा स्वदेशी, जिसको आजकल चलाया भी जा रहा है, जो आत्मनिर्भर भारत है, है ना, उसका मतलब यही था आपका स्वदेशी का मतलब कि यहाँ के लोग क्या हों, वो आत्मनिर्भर हों। और शिक्षा में भी आप देखते हैं कि जो आपकी गांधीवादी विचारधारा में नई तालीम के द्वारा जो है गांधी जी ने जो पश्चिमी शिक्षा है उसको शिक्षा का जो प्रभावी विकल्प प्रस्तुत किया था कि जो शिक्षा है वो आपकी अपनी ही लैंग्वेज में दी जानी चाहिए। ठीक है, तो यही चीज़ आप स्वराज और स्वदेशी लगभग दोनों चीज़ें हैं कि अपना ही आपका अधिकार होना चाहिए। ठीक है, तो गांधी जी के लिए स्वराज का मतलब व्यक्तियों को स्वराज या स्वशासन से था कि यहाँ पर कोई भी आप किसी का राज ना हो बल्कि व्यक्ति का ही राज हो। ठीक है, और इसलिए उन्होंने स्पष्ट किया कि उनके लिए स्वराज का मतलब अपने देशवासियों हेतु स्वतंत्रता और अपने संपूर्ण अर्थों में स्वराज स्वतंत्रता से कहीं अधिक है। यह स्वशासन है, आत्मसंयम है और इसे मोक्ष के बराबर माना जा सकता है। तो देखिए यहाँ पर मोक्ष की बात आ रही है आगे, तो इस वजह से हम कहते हैं कि जो आपका गांधीवाद है वो एक तरीके से अध्यात्मवाद या अध्यात्म की ओर भी झुका हुआ माना जाता है। तो ये था स्वराज और स्वदेशी, इसको आप कह सकते हैं दोनों चीज़ें हैं, है ना, स्वदेशी और स्वराज। ठीक है, स्वराज से मतलब है व्यक्ति स्वतंत्र। ठीक है, चलिए अगले आगे है देखिए इसके पश्चात ये आता है आपका गांधीवादी दर्शन और उसके मूल्य में ट्रस्टीशिप का सिद्धांत। तो देखिए ट्रस्टीशिप का सिद्धांत से आप क्या समझते हैं कि इस सिद्धांत के अनुसार जो संपत्तिशाली व्यक्ति अपनी संपत्ति का मालिक नहीं है बल्कि ट्रस्टी है। ठीक है, गांधी जी अरस्तु के इस सिद्धांत के समर्थक थे। तो देखिए एक चीज़ तो ये है कि इन्होंने ये ट्रस्टीशिप का जो सिद्धांत कहाँ से सोचा, वो है आपका एरिस्टोटल से। ठीक है, तो अरस्तु के इस सिद्धांत के वो समर्थक थे कि जो संपत्ति है वो व्यक्तिगत होनी चाहिए तथा उसका उपभोग क्या होना चाहिए, सार्वजनिक होना चाहिए। गांधी जी ने भारत में पूंजीपतियों को अपनी संपत्ति को व्यक्तिगत नहीं बल्कि संपूर्ण समाज की धरोहर समझने को कहा और इस हेतु पूंजीपतियों से हृदय परिवर्तन की मांग की। तो यहाँ पर भी देखिए वो हृदय परिवर्तन की मांग करते हैं, है ना, तो मतलब कि आध्यात्मिक चीज़ लग रही है ना आपको, तो है ना। इस सिद्धांत के अनुसार ईश्वर संपत्ति का माल, मालिक है और व्यक्ति क्या है, संपत्ति का महज ट्रस्टी है। तो यही इनका क्या है, ट्रस्टीशिप का सिद्धांत माना जाता है। तो ये था दोस्तों पूरा का पूरा आपका जो गांधीवाद है, उनके जो प्रमुख मूल्य हैं या सिद्धांत आप जिनको कह सकते हैं, सत्य, अहिंसा, सत्याग्रह, ठीक है, आपका जो सर्वोदय, जिसको आप सबका उत्थान कहते हैं या जिसका सामाजिक पक्ष जो है, फिर नई तालीम के संबंध में उनके क्या विचार हैं महात्मा गांधी जी के, आपका जो ट्रस्टी ट्रस्टीशिप का सिद्धांत है, स्वदेशी है, स्वराज है, ये इनके महत्वपूर्ण जो मूल्य माने जाते हैं या महत्वपूर्ण इनके जो सिद्धांत माने जाते हैं। क्लियर है इतना तक? यहाँ देखिए इसके पश्चात लिखा गया कि सर्वोदय, रामराज्य और सत्याग्रह, गांधी जी इन तीन आदर्शों को लेकर चले और यही गांधीवादी विचारधारा के आधार भी माने जाते हैं। तो ये था आज का हमारा पूरा का पूरा लेक्चर। इसके अलावा आगे वाले लेक्चर में जो जो चीज़ें इससे हमसे छूट गई हैं उनको हम फोकस करने की कोशिश कोशिश करेंगे, जिसमें इनके राजनीतिक विचार हो, चाहे आर्थिक विचार हो या फिर सामाजिक विचार हो, और जो अन्य जो महत्वपूर्ण चीज़ें हैं जो जो यहाँ से हमसे रह गई हैं, जो हमें और ज़्यादा इसमें समझने की ज़रूरत है आपके गांधीवाद को, तो जल्द ही आपके बीच में हाजिर होंगे पूरे के पूरे गांधीवाद से जो भी हमारे महत्वपूर्ण तथ्य बच गए हैं उनको लेकर। तो फिलहाल आज के लिए इतना ही दोस्तों। अगर इस लेक्चर में कुछ चीज़ें गलत हो गई हैं तो आप करेक्ट हमें कर सकते हैं। आप हमारे साथ टेलीग्राम ग्रुप के साथ जुड़िए, वहाँ पर हमारे साथ विचार साझा कीजिए, और आप चाहें तो वीडियो में कमेंट सेक्शन में जाकर आप जो है हमारे साथ हमें करेक्ट कर सकते हैं। तो फिलहाल आज के लिए इतना ही दोस्तों। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ इसे लाइक कीजिए, अपने दोस्तों के बीच में शेयर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें। तो फिर मिलेंगे नई ऊर्जा और नई स्फूर्ति के साथ। तब तक के लिए शुक्रिया। जय हिंद।